इस वीडियो में हम flash fill के बारे में समझेंगे। Flash fill की एक्सेल में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। ये एक्सेल में हमारे काम को बहुत ही जल्दी कर देता है, जिससे हमारा काफ़ी समय बच जाता है। फिल हैंडल की तरह flash fill अनुमान लगा सकता है कि आप अपनी वर्कशीट में किस प्रकार की जानकारी दर्ज करवा रहे हैं। तो अब हम flash fill की खासियत के बारे में जानते हैं। तो ये हमारे पास यहाँ पे नेम दिए गए हैं, जैसे अमित कुमार, सुरेश कुमार, रोहित सिंह, ये सभी ये नेम यहाँ पे लिखे हुए हैं। अगर हम इन नेम्स को अलग करना चाहते हैं, जैसे फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे अमित है, सुरेश है, रोहित है, इनको हमने फर्स्ट नेम को अलग करना है। तो ये काम कैसे करेंगे? ये काम करने के लिए हम flash fill का यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे फर्स्ट नेम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे हम अमित। अमित लिखा। लिखने के बाद एक तो काम ये हम कीबोर्ड की सहायता से कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद flash fill को हम कीबोर्ड की शॉर्टकट कमांड जैसे कंट्रोल ई प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल ई प्रेस किया तो ये सभी नेम फर्स्ट नेम यहाँ पे आ गए। देखो फर्स्ट नेम जितने भी थे, अमित, सुरेश, रोहित, ये देखो ये सारे फर्स्ट नेम है, यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये कीबोर्ड के ज़रिए भी हम कर सकते हैं काम। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, ये जैसे अंडू किया। आगे अगर दूसरे मेथड से करना है तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे होम टैब के एडिटिंग ग्रुप के फिल में जाएंगे और यहाँ पे flash fill पे क्लिक करेंगे। ये देखो इस तरह से हम यहाँ पे flash fill कर सकते हैं। अगर यहाँ से नहीं करना है flash fill तो इसको अंडू करते हैं। ये अंडू किया तो इसको अगले मेथड से कैसे करेंगे, डेटा टैब पे जाएंगे। यहाँ पे डेटा टैब पे क्लिक किया। डेटा टैब पे जाने के बाद यहाँ पे डेटा टूल यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे flash fill पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये flash fill यहाँ से भी हो जाएगा। इसके बाद है लास्ट नेम। अगर यहाँ पे हम लास्ट नेम ये लिखना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे कुमार। ये कुमार लिखा। कुमार लिखने के बाद एंटर प्रेस किया और यहाँ पे flash fill पे क्लिक किया तो ये देखो लास्ट नेम यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो सभी का लास्ट नेम यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद है विदाउट स्पेस। अगर नेम ये जितने भी नेम दिए गए हैं इनको बिना स्पेस के हम लिखना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए यहाँ पे लिखेंगे अमित कुमार। ये अमित कुमार लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे flash fill पे क्लिक करेंगे। ये देखो जितने भी नेम है यहाँ पे विदाउट स्पेस यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये हो गया। इसके बाद सेकंड शीट पे चलते हैं। सेकंड पे क्लिक किया।
सेकंड पे क्लिक करने के बाद अगर हम ये जितने नेम दिए गए हैं इनको अपर केस में करना है तो ये कैसे करेंगे? ये करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपर केस में लिखेंगे अमित कुमार। ये अमित कुमार लिखा, एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे flash fill पे क्लिक किया। ये देखो जितने भी हैं यहाँ पे वो अपर केस में लिखे हुए आ जाएंगे। अगर यही काम हम लोअर केस में करना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे? यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद लिखेंगे, यह हमने लोअर केस में लिखा, स्मॉल लेटर्स में लिखा। अब जब हम एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे flash fill पे क्लिक करेंगे तो ये देखो जितने भी यहाँ पे नेम है ये लोअर केस में आ जाएंगे, स्मॉल लेटर्स में आ जाएंगे। ये देखो स्मॉल लेटर्स में ये सारे नेम यहाँ पे आ जाएंगे। अगर प्रॉपर केस में इसको लिखना चाहते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम अमित कुमार। ये अमित कुमार हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे flash fill पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये प्रॉपर केस में आ जाएंगे। इसके बाद आगे ये शीट नंबर थ्री यहाँ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे ये जो नेम लिखे हुए हैं अगर हम इनके आगे श्री लगाना चाहते हैं तो ये कैसे लगाएंगे? यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे हमने लिखा श्री अमित कुमार, ये लिखा। लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया और जब हम यहाँ पे flash fill करेंगे तो सभी के आगे श्री लगा हुआ आ जाएगा। ये देखो flash fill और जितने भी नेम थे सभी के आगे यहाँ पे श्री लगा हुआ आ गया। तो इस प्रकार यहाँ पे हम श्री लगा सकते हैं। इसके बाद है मिस्टर। तो अगर हम सभी नेम के आगे मिस्टर लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे मिस्टर कैसे लगाएंगे? तो मिस्टर लगाने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे हमने लिखा मिस्टर अमित कुमार, और जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे और ऑटो फिल करेंगे तो सभी के आगे मिस्टर लगा हुआ नहीं आएगा। ये देखो यहाँ पे flash fill किया तो यहाँ पे सभी के आगे मिस्टर लगा हुआ नहीं आया, क्योंकि ये जो एम एम है ये यहाँ पे सेकंड करेक्टर है ये एम, यहाँ पे इसकी रेंज को सिलेक्ट नहीं कर रहा है। इसके बाद अगर हम यहाँ से स्टार्ट करें तो यहाँ पे आर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो इसको लेगा ये। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों इनको नहीं लेंगे हम, ये जो फर्स्ट अमित लिखा हुआ है, सेकंड सुरेश, हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ना तो एम यहाँ पे ये जो फर्स्ट में नहीं है यहाँ पे, और आगे जो है आर नहीं है यहाँ पे कहीं भी, तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये देखो इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे हम यहाँ से लिखेंगे रोहित सिंह। यहाँ पे हम मिस्टर इस रो में लिखेंगे, ये थर्ड रो में हमने लिखा मिस्टर रोहित सिंह। तो अब क्या है, अब यहाँ पे सभी में मिस्टर लगा हुआ आ जाएगा। ये देखो जब एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे flash fill पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सभी के आगे यहाँ पे मिस्टर लगा हुआ आ गया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे मिस्टर लगा सकते हैं।
इसके बाद शीट नंबर फोर यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद ये जो है यहाँ पे जैसे ये नेम है, यहाँ पे फर्स्ट करेक्टर लिखना है हमने और लास्ट नेम लिखना है। तो फर्स्ट करेक्टर कौन सा है यहाँ पे, ए, ए के बाद कुमार लिखना है। तो ये कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पे हमने लिखा ए, इसके बाद कुमार, ये लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करने के बाद flash fill यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सभी का ये फर्स्ट करेक्टर यहाँ पे आ जाएगा और इसके बाद ये लास्ट नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद है first character and last name first character. तो ये कैसे करेंगे, तो ये करने के लिए यहाँ पे ए, हम ए लिखेंगे, ए के बाद स्पेस के लिखेंगे, ये के लिखा, ये देखो यहाँ पे फर्स्ट नेम का फर्स्ट करेक्टर लिखा और यहाँ पे लास्ट नेम का फर्स्ट करेक्टर लिखा। लिखने के बाद हम एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद जब हम flash fill पे जाएंगे, ये देखो सभी का फर्स्ट नेम का फर्स्ट करेक्टर और लास्ट नेम का फर्स्ट करेक्टर यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद है यहाँ पे हमने फुल एड्रेस लिखा हुआ है। अगर इस एड्रेस को हम अलग करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे हमने क्या करना है, सिटीज़ को यहाँ पे अलग करना है, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे हम दिल्ली, जैसे ये सिटी लिखी हुई है, इसको यहाँ पे लिखेंगे। तो ये लिखा दिल्ली लिखा। दिल्ली लिखने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेटा टाइप के यहाँ पे flash fill पे जाएंगे तो ये देखो जितनी भी सिटीज़ के नेम है यहाँ पे आ जाएंगे। ये देखो दिल्ली, रांची, हैदराबाद, इंदौर, ये सभी सिटीज़ यहाँ पे आ जाएंगी। तो इस तरह से हम सिटीज़ को अलग कर सकते हैं। अगर हमने पिन कोड को अलग करना है तो हम पिन कोड को भी अलग कर सकते हैं। इसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो पिन कोड है ये हम यहाँ पे लिखेंगे। तो ये पिन कोड हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद flash fill पे जाएंगे तो ये देखो सभी पिन कोड यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस तरह से हम flash fill के ज़रिए पिन कोड को लिख सकते हैं। इसके बाद अगली शीट पे जाएंगे। इसके बाद ये एड्रेस है। एड्रेस में क्या है, यहाँ पे हम एज लिखेंगे। जैसे एज लिखी है हमने यहाँ पे 45, 55 और यहाँ पे 56, ये हमने एज यहाँ पे लिखी। लिखने के बाद यहाँ पे जो है हम क्या है क्रिएटिंग सेंटेंस, इसका सेंटेंस क्रिएट करना चाहते हैं। जैसे हम ये लिखेंगे यहाँ पे, हमने यहाँ पे लिखा अमित इज इज, यहाँ पे 45 लिखा। लिखने के बाद हम क्या करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे।
एंटर प्रेस करने के बाद flash fill पे जाएंगे तो flash fill पे जाने के बाद ये देखो सुरेश कुमार, इसकी 55 है तो यहाँ पे आ जाएगा सुरेश एज इज़ 55। इसके बाद रोहित सिंह, इसकी 58 है, यहाँ पे 58 आ गया। इसके बाद बलवान शर्मा, इसकी है 66, तो यहाँ पे ये 66 आ जाएगा। तो ये देखो ये एज का सेंटेंस यहाँ पे क्रिएट होके यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगली शीट को ओपन करेंगे, शीट नंबर सेवन। यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये डेट का फॉर्मेट दिया गया है। अगर हम इसमें से डे को अलग करना चाहते हैं, ये डे है, ये मंथ है और ये ईयर है, तो डे को कैसे अलग करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे इलेवन, इलेवन लिखा। इलेवन लिखने के बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद flash fill पे गए तो ये देखो सभी की डेट यहाँ पे अलग होगी, ये जो डेट थी यहाँ पे आ गई। इसके बाद क्या है, आगे है मंथ। अगर हम मंथ को अलग करना चाहते हैं तो ये मंथ यहाँ पे लिखा हुआ है टेन। इसके बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद flash fill पे गए तो ये मंथ सभी यहाँ पे आ गए। इसके बाद अगर हम यहाँ पे ईयर को अलग करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे 2019, ये यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस किया और एंटर प्रेस करने के बाद flash fill पे गए तो ये देखो सारे ईयर यहाँ पे अलग हो जाएंगे। इसके बाद अगर हम ये स्विच करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे मंथ पहले लिखना है, उसके बाद डेट लिखनी है, उसके बाद ईयर लिखना है, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे स्विच करेंगे इसको। तो ये करने के लिए हम यहाँ पे टेन लिखेंगे, इसके बाद डेट लिखेंगे, इसके बाद ईयर लिखेंगे। ये ईयर लिखा, लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद flash fill पे जाएंगे, ये देखो सारी यहाँ पे डेट यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम इसको स्विच कर सकते हैं डेट को। इसके बाद आगे शीट नंबर एट पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया गया है। अगर इस मोबाइल नंबर का यहाँ पे हम फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं इस कॉलम में, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे हमने लिखना है हेडिंग में plus nine one, plus nine one ये लिखा, एंटर प्रेस किया तो ये देखो ये नंबर में चेंज है, लेकिन इसको यहाँ से डिलीट करते हैं। पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे इसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे। ये हमने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नंबर है, यहाँ पे टेक्स्ट में क्लिक करेंगे, ये टेक्स्ट। अब यहाँ पे हम लिखेंगे प्लस नाइन वन, ये लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये टेक्स्ट में चेंज हो गया है। अब क्या है, इसका फॉर्मेट हमने चेंज करना है। जैसे यहाँ पे थ्री डिजिट पहले आने चाहिए, उसके बाद फोर डिजिट ये अलग करने हैं, इसके बाद थ्री डिजिट ये अलग करनी है। तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे plus nine one, plus nine one ये लिखा। लिखने के बाद स्पेस, इसके बाद three digit nine eight four, nine eight four ये लिखा। लिखने के बाद फिर स्पेस, इसके बाद फोर डिजिट लिखेंगे फाइव सिक्स एट नाइन ये लिखा। ये फोर डिजिट आ गए। इसके बाद थ्री डिजिट चाहिए, फिर स्पेस, फिर हमने four two one, four two one ये लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे और यहाँ पे flash fill करेंगे। तो ये देखो सभी ये अलग फॉर्मेट में ये बन के आ गए। तो इस तरह flash fill के ज़रिए हम इसको फिल कर सकते हैं। इसके बाद आगे करेंगे हम शीट नंबर नाइन। यहाँ पे ये एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस की हमने क्या करना है, ईमेल आईडी यहाँ पे क्रिएट करनी है। तो ये काम कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे अमित कुमार। अमित कुमार लिखा। लिखने के बाद ये नंबर टाइप करेंगे वन फाइव सिक्स सिक्स, ये नंबर टाइप किया। टाइप करने के बाद at the rate of sign लगाएंगे, यहाँ पे लगाया। लगाने के बाद होस्ट नेम लिखेंगे। होस्ट नेम यहाँ पे हमने लिखा जी मेल डॉट कॉम, ये होस्ट नेम लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे और flash fill पे जाएंगे। ये देखो सभी की ईमेल आईडी यहाँ पे बन के आ जाएगी। ये देखो अमित कुमार इसकी यहाँ पे आ गई है, सुरेश कुमार इसकी यहाँ पे आ गई है, रोहित सिंह इसकी ईमेल आईडी यहाँ पे बन के आ गई है। तो जितने भी यहाँ पे नेम लिखे हुए हैं सभी की ईमेल आईडी यहाँ पे बन के आ गई। तो इस तरह से हम flash fill के ज़रिए ये ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हैं। तो flash fill यहाँ पे तभी काम करता है जब ये कॉलम आपस में जुड़े हों। अगर यहाँ पे कोई ब्लैंक कॉलम है तो ये flash fill काम नहीं करेगा। सपोज करो यहाँ पे कोई ब्लैंक कॉलम यहाँ पे बनाते हैं हम, यहाँ पे इंसर्ट करते हैं, इंसर्ट कॉलम यहाँ पे इंसर्ट किया हमने, ये हमने ब्लैंक कॉलम यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट करने के बाद जब हम यहाँ पे अगले कॉलम में यहाँ पे ईमेल आईडी में यहाँ पे flash fill यूज़ करेंगे तो ये flash fill यहाँ पे काम नहीं करेगा, क्योंकि flash fill तभी काम करता है जब ये कॉलम आपस में जुड़े हों। तो अब देखो यहाँ पे हम कुछ लिखेंगे, जैसे ईमेल आईडी बनाएंगे अमित कुमार, कुमार लिखा, इसके बाद वन फाइव सिक्स सिक्स ये लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे और इसके बाद flash fill यहाँ पे जाएंगे तो ये देखो यहाँ पे ये flash fill नहीं आएगा, क्योंकि ये जो कॉलम है आपस में जुड़े नहीं है। तो flash fill तभी काम करता है जब कॉलम आपस में जुड़े हों। तो इस वीडियो में हमने flash fill के बारे में डिटेल में समझा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।